हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। नमस्कार, मैं साधना पांडे मार्गदर्शन पे आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज मैं बात करूँगी कि सूर्यास्त के बाद यानी कि शाम को जो आप दीपक जलाते हैं उनका नियम क्या है। तो दोस्तों, 10 ऐसे नियम बताऊँगी जिनको आपको दीपक जलाते समय ज़रूर ध्यान रखना चाहिए दोस्तों। और ये नियम यूँ ही मैं नहीं आपको बता रही हूँ, न किसी जो है कि कही सुनी बात के आधार पर बता रही हूँ, बल्कि मैं आपके शास्त्रों की बात कर रही हूँ कि शाम को दीपक जलाने के नियम क्या है जिन्हें ध्यान नहीं दिया जाता है दोस्तों। तो हमारे दीपक जलाने का जो पुण्य होता है, जो फल होता है, वो हमें आधा ही प्राप्त होता है। तो दोस्तों, जो भी हमारे हिंदू शास्त्र में दीपक जलाने के नियम हैं वो मैं आज आपके साथ बात करने जा रही हूँ। यदि वीडियो अच्छी लगती है तो एक लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मार्गदर्शन परिवार का हिस्सा बनिए। दोस्तों देखिए, कहा जाता है कि माँ लक्ष्मी का जो प्रवेश समय है, पूरे दिन में बताया गया है कि शाम का समय, शाम का समय ऐसा समय होता है जब हर घर की दहलीज पे, आप ध्यान दीजिए, हर घर की चौखट पे माँ लक्ष्मी का आगमन होता है। तो चौखट तक होता है, तो ऐसा क्या करें कि माँ लक्ष्मी अंदर भी, अंदर हमारे घर में भी प्रवेश करें। तो आज यही उपाय मैं आपको बताने जा रही हूँ। पूरे दिन में यदि आप पूजा करते हैं, मंत्र जपते हैं, पाठ करते हैं, नहीं करते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। लेकिन यदि आप शाम का ये नियम, दीपक जलाने का नियम ध्यान रखते हैं और ध्यान ही नहीं रखना है, यदि आप इस नियम को पालन करते हैं तो 100% आपके घर माँ लक्ष्मी का आगमन होगा। ये हमारे शास्त्रों का कथन है। तो बस मैं बहुत ज़्यादा विस्तृत नहीं करना चाहती हूँ, आपको नियम बताना चाहती हूँ। आप इन नियमों पे गौर कीजिएगा और इनका पालन अवश्य कीजिएगा। सबसे पहली चीज़ जो कि आपको ध्यान रखना है, कभी भी दीपक सूर्यास्त के बाद नहीं जलाना चाहिए। मैंने देखा है बहुत सारे लोगों से जब मैं बात करती हूँ तो उनकी बात में एक कमी मुझे दिखाई देती है। वो दीपक जलाने का एक चीज़, एक समय समझते हैं कि जब अंधेरा हो गया तो दीपक जला देना चाहिए। ऐसा बिल्कुल नहीं होता है दोस्तों। दीपक जलाने का जो सही समय होता है वो जिस समय सूर्यास्त हो रहा होता है, यानी जिस समय सूर्य डूब रहे होते हैं, बस वही समय है। आप अंधेरा होने का इंतज़ार बिल्कुल मत कीजिए। यदि शास्त्रों की बात मैं करूं तो उसमें दीपक जलाने का वही समय बताया गया है। एक चीज़ और बताया गया है कि जैसे दिन और रात का मिलन होता है तो उसको संधि वेला कहते हैं, शाम का वेला कहते हैं। इस समय आपको बहुत से ऐसे कार्य हैं जो कि वर्जित माने गए हैं, जैसे कि खाना नहीं चाहिए, नहाना नहीं चाहिए इत्यादि बहुत सारे काम हैं। ऐसी मान्यता है कि शाम के समय जो नकारात्मक शक्तियाँ होती हैं उनका प्रभाव वातावरण में बहुत ज़्यादा होता है। ऐसे में लक्ष्मी का आगमन, यदि घर पे दीप नहीं जलाया जाए तो लक्ष्मी के आगमन के बदले में नकारात्मक शक्तियों का आगमन होता है। इसलिए जब सूर्यास्त हो रहा हो उसी समय अपने घर में दीपक जला लेना चाहिए। अब कितने दीपक जलाएं, तो घर में जो भी देवस्थान है, तो देवस्थान क्या होता है, हमारे घर का मंदिर होता है, तुलसी जी होती हैं। यदि घर में आपने समी रखा है तो आवश्यकता नहीं है कि आप प्रतिदिन समी के वृक्ष में जो है दीपक जलाएं। केला रखे हैं तो भी आवश्यकता नहीं है कि केले के वृक्ष में जो है प्रतिदिन दीपक जलाएँ। किसी भी जो देव वृक्ष होते हैं, उनके दिनों पे आप दीपक जलाते हैं तो ज़्यादा प्रभावशाली होता है। लेकिन ऐसा नहीं है कि आप प्रतिदिन दीपक नहीं जला सकते आप प्रतिदिन भी चाहें तो जला सकते हैं। तो कम से कम तीन दीपक आपके घर में जलना चाहिए। एक तो आपके घर के मंदिर, दूसरा तुलसी जी का स्थान, यहाँ पे प्रतिदिन, तुलसी जी में प्रतिदिन आपको दीपक जलाना चाहिए। और दूसरा आपके घर का मुख्य दरवाज़ा। तो मुख्य दरवाजे का दीपक, यानी कि तीन दीपक आपको प्रतिदिन जलाना चाहिए। अगले नियम की बात करूँ दोस्तों तो दीपक आपका कभी भी पीतल का स्टील का नहीं होना चाहिए। स्टील का पात्र जो है पूजा पाठ में उपयोगी नहीं माना जाता है। देखिए, पीतल का कहा जाता है कि पात्र यदि हम प्रयोग करते हैं पूजा पाठ में तो उससे हमारे गुरु मजबूत है। तो गुरु यानी कि गुरुदेव बृहस्पति जो है, इससे भगवान विष्णु की कृपा हमें प्राप्त होती है। तो सर्वप्रथम तो पीतल प्रयोग करने के पीछे यही जो है धारणा है। तो पीतल का दीपक रख लीजिए, क्योंकि एक दिन तो आपको जलाना नहीं है, प्रतिदिन जलाना है तो पीतल का दीपक उपयुक्त होता है। अगले नियम की बात करें तो दीपक कभी भी आप नीचे रखकर प्रज्वलित न करें, क्योंकि नीचे रखकर यदि आप दीपक प्रज्वलित करते हैं तो दीपक का आधा जो पुण्य फल होता है वो धरती में समाहित हो जाता है। दूसरी चीज़ दोस्तों, अग्नि पुराण में बताया गया है कि दीपक धरती पे रखने से धरती को बहुत ज़्यादा कष्ट होता है, ऐसा लिखा हुआ है। तो हमारे शास्त्रों पुराणों की बात कभी भी असत्य नहीं होती है। तो भूल कर भी दीपक ज़मीन पे न रखें। आपको भार लगेगा कि रोज़ फूल कहाँ से लाएँ, चावल कहाँ से लाएँ, रोज़ कैसे लाएँ। तो एक क्या कीजिए कि एक लकड़ी का छोटा सा टुकड़ा ले लीजिए, कुछ नहीं है तो आप एक ईंट ले लीजिए, उसी पे रोज़ नियम बना लीजिए, उसी को साफ़ सुथरा कर लीजिए, उसी पे रखना प्रारंभ कीजिए, लेकिन धरती पे मत रखिए यदि आप चाहते हैं कि आपको दीपक का पुण्य फल प्राप्त हो तो। दूसरी चीज़ है दोस्तों कि यदि आपके घर में धन नहीं आ रहा है, आप चाहते हैं कि घर में सच में माँ लक्ष्मी का आगमन हो, घर में बरकत बनी रहे, जो भी धन आप कमाते हैं उसमें आपका इजाफा हो, तो क्या करना चाहिए आपको कि जो आप दीपक जलाते हैं उसकी बाती कलावे की बाती रखिए, यानी लाल बाती जो कलावे वाली मौली धागा होता है उसकी बाती बनाकर दीपक जलाना प्रारंभ कीजिए। कहाँ पे? तो घर के मुख्य दरवाजे पे और मंदिर में। आप देखेंगे कि कैसे धन के आने के मार्ग खुलने लगे हैं। तो ये उपाय आप कर लीजिएगा। अगले उपाय की बात करें तो दोस्तों दीपक को जलाने के बाद कभी भी डायरेक्ट मंदिर में नहीं रखा जाता। एक काम आप कीजिएगा, नोट करिए, अभी नोट करिए, आप इस उपाय को करना प्रारंभ करेंगे, आपको धीरे धीरे बरकत जो है दिखने लगेगी। दोस्तों ये चमत्कार नहीं है कि आपको तुरंत असर दिखेगा, लेकिन दिखेगा, ये मैं बता रही हूँ आपको, असर इसका दिखता ही दिखता है। सर्वप्रथम तो आपको अपने घर के मंदिर में जो दीपक आप रखते हैं उसको प्रज्वलित करके देवताओं को तरफ घुमा करके, उम्मीद करती हूँ आप समझ रहे होंगे, देवताओं को दिखा करके वो दीपक मंदिर में रखिए। लेकिन जो घर के मुख्य दरवाजे का दीपक होता है, आप घर के मंदिर में उसे प्रज्वलित कर लें, किसी थाली में प्लेट में रख करके पूरे घर में उस दीपक को दिखाइए। वहाँ भी दिखाइए जहाँ आप अपना पैसा रखते हैं, जहाँ लक्ष्मी जी की मूर्ति रखते हैं, तो आप समझ रहे होंगे पूरे घर में दिखाइए, बेडरूम वगैरह सब में दिखाइए। टॉयलेट को छोड़ दीजिए, गलती से भी टॉयलेट में दीपक वगैरह मत ले जाइए।
और मंदिर से शुरू कर पूरे घर में दिखाए। उसके बाद अंत में मुख्य दरवाजे पे माँ लक्ष्मी का कोई भी मंत्र जानते हो तो वहाँ ऐसे जपे जैसे माँ लक्ष्मी आपके दरवाजे पर खड़ी हैं। तो ऐसा बोल करके तीन बार उस दीपक को घुमा दें, जैसे आप किसी देवता को घुमाते हैं वैसे मुख्य द्वार पे घुमा दें और वहाँ पे बाएँ दाहिने तरफ आप रखें। अब आपको बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन होती है कि दाहिने तरफ क्या होता है, तो दाहिने तरफ आप अपने घर के बाहर खड़े हो जाइए और आपका मुख आपके घर की तरफ होना चाहिए और जिस तरफ आपका दाहिना हाथ है तो उस तरफ ही आप वो दीपक रख दीजिए। तो ये हो गया आपके घर का दीपक। तो वहाँ पे मुख्य दरवाजे पे दीपक रखिए और कोई अन्य उपाय करें या न करें, ये उपाय जो है प्रभावशाली उपाय होता है, तो इस उपाय को आप अवश्य कीजिएगा। और दोस्तों अगले उपाय की बात है कि आपके दीपक में इतना पर्याप्त तेल हो कि जो अंधेरा होने के पश्चात भी जलता रहे। कुछ लोग क्या चालाकी करते हैं कि दीपक जो है, मैं जाती हूँ मंदिर तो देखती हूँ कि बस घी या तेल में डुबा लेते हैं, दीपक की बाती तो रहती है लेकिन उसमें घी या तेल जो अलग से होता है वो नहीं रहते हैं, सिर्फ बाती में ही जो तेल, तेल या घी रहता है वही रहता है। दोस्तों ऐसी कंजूसी बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि आप यदि भगवान के लिए कंजूसी करते हैं तो आप समझ सकते हैं कि भगवान आपको क्या जो है क्या देंगे। और आप कोशिश कीजिए कि इतना तेल या घी डालें कि आपका दीपक कम से कम एक या डेढ़ घंटे तो जले ही जले। तो पर्याप्त तेल या घी डालें कि जब तक अंधकार न हो जाए, अंधकार के पश्चात भी आपका दीपक जलता रहे। अगले नियम की बात करें कि आप जो है तुलसी की पत्तियाँ या फिर तुलसी के पेड़ के समीप भूल कर भी दीपक ना रखें, क्योंकि आप तो रखते हैं फ़ायदे के लिए कि घर में बरकत हो, लक्ष्मी आए, तो बहुत सारे लाभ हैं। लेकिन आपके दीपक से यदि गलती से भी एक भी तुलसी की पत्तियाँ सिक जाती हैं या फिर पेड़ को यदि गर्म जो तुलसी के पेड़ होते हैं उनको भी यदि लौ की गर्मी लग जाती है तो हमें पाप मिलता है। तो गलती से पेड़ के समीप न रखें, दीपक को घुमा करके तुलसी माता को दिखाकर यदि आप थोड़ा सा दूर भी रखते हैं तो आपको वही पुण्य फल प्राप्त होगा। लेकिन गलती से दीपक से पेड़ की पत्ती या फिर पेड़ को कोई नुकसान होता है तो आप समझ सकते हैं हमें नर्क का भागी बनना पड़ता है। अगले नियम की बात करें दोस्तों तो घर के मंदिर में जो आप दीपक जलाते हैं उसमें आप थोड़ा सा इत्र डाल दीजिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। थोड़ा सा इत्र डाल दीजिए और डाल करके आप इस दीपक को घर के मंदिर में जलाना शुरू कीजिए। मात्र ग्यारह दिन में आप देखेंगे कि घर में जो बचत नहीं हो रही थी वो धीरे धीरे आप कट, कटौती करना प्रारंभ करेंगे, घर की बचत दिखने लगेगी। सब मिलाकर जो पैसे जुए में, मुकदमे में, देखिए हर घर में तो जुए में नहीं जाते हैं, लेकिन जो दवाइयाँ में जाते हैं वो पैसे भी बहुत ज़्यादा खलते हैं, जो मुकदमे में जाते हैं वो पैसे भी बहुत ज़्यादा खर्च हो, बहुत ज़्यादा खलते हैं। लेकिन जो चीज़ें अच्छी चीज़ों में जाए, जैसे हम कपड़े खरीद लें, गहने खरीद लें, गाड़ी खरीद लें, तो सुख सुविधा में जाने वाली चीज़ें उतनी ज़्यादा कष्ट नहीं देती है। तो वैसे ही आपके घर में जो है बचत होनी शुरू होगी और जो फालतू की चीज़ों में खर्च होती थी वो बच जाएगा।
अगले नियम की बात करें दोस्तों कि दीपक जलाते समय यदि आपसे कोई पैसा मांगने आ जाता है तो पैसा मांगने का मतलब कि हो सकता है आपसे कोई उधार मांगे, हो सकता है कि किसी के पैसे आपके यहाँ हो और आपको देना पड़े। तो अब ऐसे में आप क्या करेंगे कि आप झट से मंदिर में जाइए और एक दीपक मंदिर मंदिर का प्रज्वलित कर दीजिए। उसके बाद जो पैसे का लेन देन है वो कीजिए। देखिए, लेने में कोई बुराई नहीं, आप ले सकते हैं। देने में जो है थोड़ा सा दीपक का ध्यान रखिए कि घर में आप दीपक जलाकर माँ लक्ष्मी का नाम ले लीजिए और उसके बाद आप किसी को पैसे देने हैं तो दे दीजिए। और ये मेरा कहना नहीं है, देखिए मैं बड़ी होकर के इन चीज़ों को समझने लगी हूँ कि जो हमारे बड़े बुजुर्ग, विशेषकर दादाजी दीपक को लेकर बहुत ज़्यादा सावधान रहते थे और ऐसे वैसे जहाँ लेट होता था वहाँ बोलने लगते थे, तो हम लोग को लगता था कि एक मिनट दो मिनट लेट से क्या होता है। लेकिन दोस्तों अब चीज़ें बहुत अच्छी तरह समझ में आने लगी है जब हम इन चीज़ों को पढ़ने लगे हैं, देखने लगे हैं। तो तो उस समय वो बोला करते थे किसी को पैसा देने से पहले पहले दीपक जल्दी जला करके आओ, तो हम लोग जाते थे जल्दी जल्दी दीपक जला करके आते थे। तो आप भी इस बात का ध्यान रखिए, दीपक जलाइए, क्योंकि ये सिर्फ कही सुनी बातें नहीं, हमारे शास्त्रों का बात, शास्त्रों की बातें हैं। तो दीपक जलाने का अर्थ हुआ कि आपने माँ लक्ष्मी का आह्वान कर उन्हें बुला लिया, अब आपके पैसे देने से आपके घर से लक्ष्मी नहीं जाएंगी। तो ये साधारण सा जो उपाय है उसे कीजिए। और एक बार फिर कहती हूँ, पूरे दिन में अन्य कोई उपाय करें या न करें, नीति शास्त्र में तो यहाँ तक कहा गया है कि जो स्त्री लक्ष्मी का स्वरूप मानी गई है, जो स्त्री सुबह उठकर बुहारन करती है, बुहारन का मतलब कि झाड़ू लगाती है, शाम को संध्या दीपक जलाती है, उसके घर से लक्ष्मी कभी नहीं जाती है। बस वो साफ दिल की, साफ दिमाग की होनी चाहिए। तो आप ये उपाय ज़रूर करना शुरू करें। दोस्तों वीडियो कैसी लगी बताइएगा ज़रूर, और मिलती हूँ इसी तरह के वीडियो के साथ। यदि अच्छी लग जाती है तो लाइक करना मत भूलिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि सब्सक्राइब करने से आपको इस तरह की वीडियो की नोटिफिकेशन आराम से मिल जाएंगी। मिलती हूँ इसी तरह के वीडियो के साथ। धन्यवाद।